ओम शांति। मीठे प्यारे बाबा ने हम बच्चों को बार बार स्मृति दिलाई कि ये संगम युग है, है ना? ये संगम युग है, हम संगम युग पर बैठे हैं, है ना? आपको याद है जब हम शरीर से छोटे थे तो हमें सिखाया जाता था, बेटा ये टाइम उठने का है, उठो, ये ब्रश करने का टाइम है, ब्रश करो, तैयार हो जाओ, स्कूल की बस आती होगी, है ना, या ये टाइम भोजन का हो गया तो भोजन करो। तो हमेशा समय और कर्म, समय और कर्म का बहुत गहरा कनेक्शन है। समय के आधार से कर्म सिखलाए जाते हैं, है ना। घड़ी देखो कितने बज रहे हैं, ऐसा करो, घड़ी देखो कितने बज रहे हैं, ऐसा करो, है ना। हमेशा समय और कर्म। और ऐसे भी कहते हैं, है ना, नहाने का टाइम हो गया है, अभी तक नहाया नहीं, है ना, पढ़ने का टाइम है, पढ़ो। तो टाइम और कर्म हद में भी बहुत इसका गहरा कनेक्शन है। अगर हम दिन और रात के चक्र में भी देखें, हद के चक्र में भी, तो समय और कर्म का बहुत गहरा कनेक्शन है। कल भी बाबा ने हद के रूप से कुछ बातें बताई थी। बाबा ने कल क्या बताया मुरली में कि बाबा की मुरली चल रही है और अगर सेवा के भी संकल्प चल रहे हैं तो वो उस समय ठीक नहीं है, है ना? क्यों? क्योंकि कल बताया doing the right thing at the right time, सही कर्म सही समय पर करना है। अब आज बाबा हमें बेहद के समय का इशारा दे रहे हैं। कौन सा समय आया है? संगम युग का समय। हर समय किसी न किसी किसी न किसी चीज़ का है, ना। जैसे भक्ति का एक समय है, विज्ञान का एक समय है, ऐसे अभी संगम युग है।
समय समझ में आ रहा है? हाँ। कैसे समय परिवर्तन होता है। जिस समय भक्ति का युग शुरू हुआ, भक्ति की लहर आई, तो कितनी आत्माओं ने भक्ति के पीछे सब कुछ छोड़ा और उस भक्ति के समय को सफल किया ना, भक्ति काल को प्रैक्टिकल अंजाम दिया। संन्यास का समय आया तो कितनों ने घर बार छोड़ा और संन्यासी बने, बने कि नहीं बने, है ना। हर चीज़ का समय। ये जो विज्ञान ने इतनी वृद्धि पाई, क्या आत्माओं ने अपना तन मन धन जीवन नहीं लगाया क्या? कितनी आत्माओं ने अपना सब कुछ रिसर्च के पीछे दिया, तब जाकर विज्ञान का समय सफल हुआ। अब कौन सा समय है? अब भगवान का समय है ना? और ये समय है भगवान का बनने का समय। तो हर समय में जो लहर होती है उस हिसाब से हमें चलना होता है। और ये समय है भगवान का बनने का समय, पवित्र बनने का समय, योगी बनने का समय, पवित्रता और योग के बल से विश्व परिवर्तन करने का समय। और समय के इशारे को समझना पड़ता है। तो बाबा आज हमें यही इशारा मुरली में दे रहे हैं कि अभी संगम युग आ गया, जब धरा पर भगवान आकर सम्मुख बैठ गया और श्रीमत देने लगा। श्रीमत अर्थात श्रेष्ठ बनने की मत, पवित्र बनने की मत। और बाबा कहते हैं मैं तुम्हें राजयोगी बनाने आया हूँ। तो अब राजयोग सीखने का, राजाई पाने का समय आ गया। अब जब ये समय आ गया तो अब क्या करना पड़े? अब बनना पड़ेगा। यही पुकार है, समय की पुकार। और अगर नहीं बने तो क्या होगा? हम उस समय की प्राप्ति से वंचित हो जाएंगे।
हर समय देखो, प्रकृति में भी एक समय आता है बीज बोने का, एक समय आता है पानी डालने का, फसल काटने का। अगर उस समय कोई उस समय का लाभ ना ले तो क्या होगा? वो समय बीत जाएगा। जो पढ़ने के समय पढ़ते नहीं उनका क्या होता है? हद के हिसाब से भी तो पढ़ने का समय होता है ना। जो पढ़ने के समय नहीं पढ़ते उनका क्या होता है? वो लायक नहीं बनते, नौकरी नहीं कर पाते, कमा नहीं पाते। तो बाबा कहते हैं कि जो समय जिस चीज़ के लिए निश्चित है, चाहे हद में चाहे बेहद में, अगर हम उस समय की पुकार को नहीं सुनेंगे तो हम वंचित रह जाएंगे। तो अभी समय नहीं है विकारी बंधनों में उलझे रहने का, अभी और वो समय नहीं है। मैं आपको बहुत छोटी सी एक बात बताती हूँ। अगर मान लो आज अर्थक्वेक हो जाए, है ना, और बहुत सारा लॉस हो जाए, तो उस समय कोई प्रश्न पूछेगा क्या कि अभी मुझे ये रिहैबिलिटेशन का जो काम चल रहा है उसमें सहयोगी बनना है या अपने संबंधियों का, है ना, इमोशनल केयर करना है, या वो क्या चाहते हैं नहीं चाहते हैं उसको देखना है। तो समय जब कुछ चाहता है तो और कोई क्या चाहते हैं उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता। इस बात को समझते हैं? पैंडमिक आया तो एक सेक्शन था ऐसा सोसाइटी का जिनके पास कोई भी चॉइस नहीं थी। हेल्थ प्रोफेशनल को कोई चॉइस दी गई क्या? कोई चॉइस नहीं थी। आपको अपना सब कुछ रिस्क पर भी लगाकर जाना ही पड़ा, करना ही पड़ा, है ना। कई ऐसे डिपार्टमेंट्स थे सरकार के भी जो खुले ही रहे। तो उस समय पर समय ने चॉइस नहीं दी, जिसको जो कार्य करना था करना ही था। ऐसे भी आत्माएं रहीं जो अपने परिवार से चार चार पाँच पाँच महीने एक एक साल दूर रहीं, है ना, और समय की पुकार ऐसी थी कि कुछ भी नहीं कर सके। तो बाबा हमें कहते हैं ये जो समय है ये है श्रीमत पर चलकर श्रेष्ठ बनने का। ये संगम युग है, युग परिवर्तन हो गया, कलयुग बदल गया। अब विकारी बंधनों के लिए हमारे पास टाइम नहीं है।
है ना? और अगर हम अभी भी नहीं सुनेंगे तो भी, है ना, क्या होगा, तो समय हाथ से निकल जाएगा। और फिर जो भगवान की नहीं सुनते उनको समय की मार से सुनना पड़ता है। अब जैसे बाबा आज कहते हैं कि हमारा विकारी बंधनों से कोई मतलब नहीं है अभी, है ना। तो विकारी बंधनों से क्या मतलब होता है, इसको हम थोड़ा सा ना आज कुछ एक बातें समझेंगे इसके बारे में। जैसे मैं आपको एक छोटी सी इसमें उदाहरण देती हूँ। एक भाई है तो वो ज्ञान में चलता है, तो कुछ समय पहले वो अपने जो लौकिक संबंधियों के यहाँ कुछ विजिट पर आया, ठीक है। तो जब वो विजिट पर आया तो लौकिक संबंधी जो थे वो जो भी उससे एक्सपेक्ट करते थे, है ना, एक्सपेक्टेशन होती है ना विकारों के आधार से, तो जो भी एक्सपेक्टेशन थी आ, पैसे की आ, या गिफ्ट्स की या कोई पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन थी, हमें डॉक्टर को दिखा दो, या किसी और की कुछ एक्सपेक्टेशन थी, उसने वो सारी पूरी की, ठीक है। और वो लोग उससे बहुत खुश भी हो गए। और उसके बाद उसने मुझे कहा कि दीदी मैंने अपना जो ड्यूटी थी वो कर दी, और वो बहुत खुश भी हुए। तो मैंने उस भाई को कहा, ये जो आपने उस जो भी रिश्तेदार परिवार थे उनको बाबा के नज़दीक लाया, उनको रोज़ की मुरली, रोज़ का योग से जोड़ा? तो उसने कहा नहीं दीदी वो सुनते नहीं हैं। तो मैंने उसको कहा, ये जो आज आप जिस आधार से उसको संतुष्ट कर कर आए ना, ये बहुत कम टाइम चलेगा और बहुत जल्दी वो समय आएगा जब आपको भी महसूस होगा आपने अपनी ड्यूटी नहीं की, और उनको भी महसूस होगा आपने अपनी ड्यूटी नहीं की, और उस दिन वो संबंध भी नहीं रहेगा। क्योंकि आत्माएं, आज आप सोचो, जब भगवान आता है ना, तो जो सत्य सारी दुनिया को आज तक पता नहीं चला कि इस दुनिया की सारी स्थिति आत्मिक स्थिति के आधार से है, और आत्मिक स्थिति के लिए शिव बाबा के साथ योग कितना आवश्यक है। वो जो ज्ञान आज मनुष्य के पास आज तक नहीं था, इसी कारण से आज तक मनुष्य भटक रहा था, ढूंढ रहा था। वो ज्ञान आज हमारे पास है और उस ज्ञान से क्या मिलता है, क्या बनते हैं, वो अनुभव भी है। और इतने अनुभवी होने के बाद भी यदि हमने अपने संबंधों में विकारों की ही लेन देन को प्रभुत्व दिया, विकारों की लेन देन जो आत्मा को कमज़ोर बनाती है, और अगर हमने वो लेन देन नहीं की जो वास्तव में एक आत्मा को दूसरी आत्मा से करनी चाहिए, जो खजाना हमें बाबा से मिला, तो कल वो हमें बहुत उलहना देंगे और हम भी बहुत पछताएंगे, है ना। जिस इसीलिए वो जो आज जो टेकिंग केयर है वो एकदम से बदल जाएगा। समय इतनी बड़ी चीज़ है, आप देखो एक महीने के अंदर गले लगना जो एक प्रेम का संकेत था वो कैसा हो गया, गला दबाने जैसा हो गया। हाँ, कोई ज़बरदस्ती आपके गले लग रहा है तो कैसा लग रहा है, है ना। ये दूर क्यों नहीं रहते, इनको समझ में नहीं आता अभी गले नहीं लगाने का टाइम है। तो आप सोचो कॉन्सेप्ट बदलने में कितना समय लगता है। कॉन्सेप्ट बदलने में बहुत कम टाइम लगता है। वही गले लगना, उसका जो सिग्निफिकेंस था वो एक महीने में कैसे बदल गया। आज भी लोग एक दूसरे के गले नहीं लग रहे हैं <laughs> है ना। तो आप विचार करो कि ये जो संबंधों की विकारों के आधार से जो लेन देन है ना, इसकी जो पूरी रस्म रिवाज है, इसका जो पूरा सिस्टम है, जैसे समय बदलेगा और ड्रामा की सीन और कड़ी होती जाएंगी ना, तो हमारे ये जो विकारी संबंध है इनका कुछ अस्तित्व नहीं रहेगा। इसीलिए बाबा आज हम बच्चों को सुनाते हैं कि अब तुम्हें जो सतयुगी संबंध है वो बनाने है ना। और सतयुगी संबंध कैसे होंगे? सतयुगी संबंध में सब कुछ होगा, बस विकार नहीं होगा। स्नेह भी होगा, सहयोग भी होगा, सम्मान भी होगा, प्रेम भी होगा, सब कुछ होगा, बस क्या नहीं होगा, विकार नहीं होगा, है ना। बस ये नहीं होगा, ये वो नहीं देंगे हम आत्मा को जो उसको अच्छा लगे, वो देंगे जो उसके लिए अच्छा है।
ना। तो सतयुगी संबंध कैसा होगा? तो ऐसे ही बाबा कहते हैं अब तुम्हें अपने संबंधों की लेन देन में विकारों को हटाते जाना है। सिर्फ संबंध आत्माओं से नहीं होता, शरीर से भी संबंध होता है, धन से भी संबंध होता है। धन के साथ हमारा आज क्या संबंध है? हम धन को भोगते हैं, है ना। लेकिन बाबा कहते धन के साथ क्या संबंध बनाओ? धन को सफल करो। देह के साथ आज क्या संबंध है हमारा? हम देह को भोगते हैं, टेस्ट लेते हैं, रस लेते हैं, बहुत कुछ देह से करते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं देह से सेवा का संबंध बनाओ, देह को सफल करने का संबंध बनाओ, देह से श्रेष्ठ कर्म करने का संबंध बनाओ। तो बाबा हमें कहते हैं हर चीज से अपने संबंध को बदलते जाओ, क्योंकि कुछ समय के बाद वो जो समय ऐसा आ जाएगा कि हम विकारी संबंध किसी से भी नहीं रख सकेंगे। और मैं आपको अपने अनुभव से बताती हूँ ये, क्योंकि एक एक दिन में कितनी आत्माओं के साथ आज संपर्क होता है सेवा के सही सुजोग से। आज मेजोरिटी आत्माएं अपनी देह को भोगवाद का साधन और नहीं बना पा रही हैं। देह में कुछ ना कुछ ऐसी बीमारी आ जाती है जिससे और वो देह भोगवाद का साधन नहीं बन सकते। आप सोचो, पेट की बीमारियां इतनी होती हैं कि मनुष्य भोजन नहीं कर पा रहा है। और मैं ऐसे बहुतों को जानती हूँ जिनको पेट की इतनी समस्या है कि ना भोजन खा पाते हैं, ना आराम से बैठ पाते हैं, ना जी पाते हैं। तो वो जो शरीर के साथ जो हमने विकारी संबंध बनाया, तो शरीर धीरे धीरे विकारी संबंध और अलाउ नहीं करेगा। संबंधों में भी विकारी लेन देन और हो नहीं पाएगी, काम की लेन देन, मोह की लेन देन और नहीं हो पाएगी। ऐसा समय आ जाएगा। कोई मेंटल इलनेस हो जाती है, व्यक्ति इमोशनली अनअवेलेबल हो जाता है। आप उसको इमोशनल, आप ना उसके लिए इमोशनल हो पाते ना आप उस, आपका इमोशन उस तक पहुंच पाता है।
तो विकारों के आधार से जो हम संबंध बना रहे हैं उनकी लाइफ बहुत लंबी नहीं है। धन को हम अगर भोगवाद में यूज़ करते हैं तो धन की इतनी समस्याएं पैदा हो जाती हैं, धन के ऊपर इतने सारे विघ्न आ जाते हैं कि वो धन हमारे लिए मुसीबत हो जाता है। तो बाबा हमें इसलिए कहते हैं कि अब हर चीज़ के साथ अपने संबंध को बदलो। धन को नहीं बदलना है, व्यक्ति को नहीं बदलना है, शरीर को नहीं बदलना है, हमारा उनके साथ संबंध जो है वो बदल जाए। और उसके लिए हमें बाबा ने बताया कि अब ब्राह्मण परिवार के साथ संबंध को बढ़ाओ, बाबा के साथ संबंध बनाओ, और तभी हम सेवाधारी बनकर हर चीज़ को सफल करना सीखेंगे, है ना। क्योंकि संबंध बदलने के लिए, जो भोगी से योगी बनने के लिए हमें उसका भोगवाद से सफल करने की विधि पर आना पड़ेगा। तो वही संबंध की शक्ति, धन की शक्ति, तन की शक्ति सेवा में लगाओ। और बाबा कहते उसके लिए ब्राह्मण परिवार से और शिव बाबा से संबंध बनाओ। और जितना संबंध गहरा होता जाएगा उतना फिर सेवा में भी इन्वॉल्वमेंट होगा और फिर वो सफल होगा। फिर ये जो सारा पैराडाइम है वो बदलेगा। और फिर जब हमारा यहाँ पर वो जो सेवाधारी वाला पाठ शुरू होता है, तब जाकर हम जब लौकिक संबंधों में या देह के प्रति भी या धन के प्रति भी हमारी वृत्ति, दृष्टि, हमारी लेन देन का स्वरूप सब कुछ बदलता है। और फिर बाबा कहते हैं ऐसे जो बच्चे होते हैं फिर सतयुग में भी उनके जो संबंधों का आधार है वो इस समय के संस्कार बनते हैं। समझ आ रही है बात? मुझे नहीं पता कितना कम्युनिकेट हो पाता है, क्योंकि भाषा बड़ी ग्रोस चीज़ है और <laughs> और ज्ञान बड़ा सूक्ष्म है, है ना। तो ज्ञान को भाषाबद्ध करना बाबा के लिए तो बहुत आसान है, लेकिन बच्चों के लिए उतना ही मुश्किल हो जाता है। तो बाबा कहते हैं कि ये हमें अब ध्यान देना होगा कि संबंधों को हमें निर्विकारी से निर्विकारी बनाने के लिए वहाँ ड्यूटी बजाना और फिर ब्राह्मण परिवार और शिव बाबा के साथ संबंध बढ़ाना और फिर सफल कर कर सफलता पाने की विधि सीखना। इससे फिर आगे जब हम वहाँ भी जाते हैं तो हमारा स्वरूप बदल जाता है और हमारी लेन देन विकारों के आधार से नहीं होती। हम वो देते हैं जो वास्तव में कल उनको आवश्यक होने वाला है।
है ना? भले ही आज वो उसको अप्रिशिएट करे या ना करे, लेकिन वास्तव में वही होने वाला है। और आप में से मैं समझती हूँ कईयों का ऐसा अनुभव होगा कि कोई ना कोई ऐसी आत्मा पिछले एक डेढ़ वर्ष में कम से कम एक आत्मा ऐसी होगी जिसको पता है कि आप ज्ञान सुनते हो तो अपने दुख में, कष्ट में उसने आपका नंबर घुमाया होगा और आपको पूछा होगा कि अभी क्या करना है इसमें, है ना? भले ही वो ज्ञान ना सुनते हो, लेकिन उस समय उनको आप ही की याद आई होगी। क्यों? क्योंकि सल्यूशन तो एक बाबा के पास ही है और हम धीरे-धीरे ऐसे समय पर पहुंच रहे हैं जहाँ फिज़िकल सल्यूशंस का जो भ्रम भी है वो भी छटता जा रहा है ना। अभी धीरे-धीरे समझ में सबको आने लगा है। जैसे आज बाबा वो शब्द यूज़ करते हैं ना मुरली में, भूल भुलैया। भूल भुलैया मतलब क्या? जहाँ से जाओ, चलते जाओ चलते जाओ, फिर पता चलता है अरे यहाँ तो डेड एंड है, रास्ता है ही नहीं, है ना। तो ऐसे आज दुनिया की क्या हालत हो गई है, बहुत सारे तरीके निकलते हैं, हर चीज़ का सल्यूशन निकालने की हर कोई कोशिश कर रहा है अपने तरीके से, लेकिन कुछ समय के बाद पता चलता है अरे यहाँ तो सल्यूशन नहीं है, है ना। आप सोचो दो वर्ष तक हम सुनते आए वैक्सीन से सब ठीक हो जाएगा, वैक्सीन से सब ठीक हो जाएगा, वैक्सीन से सब ठीक हो जाएगा, अब सुनते भी बूस्टर से ठीक हो जाएगा, है ना। दो <laughs> दो डोज से नहीं हुआ, अभी बूस्टर से हो जाएगा, फिर उसके बाद सुनेंगे कुछ और से हो जाएगा। तो ये क्या है, है ना। लेकिन मनुष्य आत्मा ये नहीं समझती कि अब हमें बाहर सल्यूशन नहीं ढूंढना है, अब हमें उस अवस्था में आना है कि हम कुछ भी हो जाए उसके लिए तैयार हैं, है ना। तो ये जो डेड एंड पे हम बार बार पहुंच रहे हैं, और आपको पता है पिछले एक वर्ष में, डेढ़ वर्ष में जितने लोग गूगल पर प्रेयर और मेडिटेशन सर्च करते थे उसकी संख्या डबल हो गई ना, उसकी संख्या डबल हो गई, क्योंकि जिन जो आत्माएं कई बातों पर भरोसा करती थी, कोई संबंध पर, कोई विज्ञान पर, कोई तकनीक पर, कोई कोई जादू टोने पर, <laughs> कोई स, कोई है ना, कोई मंत्र जंत्र आशीर्वाद पर, बहुत सारे जो आत्माएं जिस भी रास्ते पर सल्यूशन ढूंढ रही थी, वो सारे सल्यूशन जब पता चला कि ये तो सल्यूशन है ही नहीं, तो कहाँ ढूंढने लगी? भगवान।
भगवान कौन है, योग क्या है, क्या होती है स्पिरिचुअल पावर, तो वहाँ पर वहाँ ध्यान जाने लगा है। जैसे आज बाबा मुरली में कहते हैं ना कि भूल भुलैया में चलते जाते चलते जाते और पुकार चित्कार भी बढ़ती जाती है। और फिर एक समय आता है जब सचमुच जब बाबा आता है तो उसको पहचान पाते हैं, क्योंकि हर तरफ से निराश हो चुके होते हैं, तो पता चलता है अच्छा सल्यूशन यही है। तो ये जो थकने की यात्रा, ढूंढ ढूंढ कर भटक भटक कर परेशान होने की यात्रा, वो सब अभी चल रही है। और बाबा हमें कहते हैं कि संगम युग पर ही आकर सबको बाप से ही वर्षा लेना होगा। और ये जो तमो प्रधान तत्व हैं, तमो प्रधान आत्माओं के तमो प्रधान सल्यूशंस हैं, उससे कोई भी सल्यूशन निकलने वाला नहीं है। लेकिन उसमें जो सबसे बड़ी बात बाबा आज हमें समझा रहे हैं वो ये कि बाबा बाबा की जो श्रीमत है वो है पवित्रता के बल से, योग के बल से, सच्चे स्नेह के बल से, शक्ति के बल से विश्व को परिवर्तन करना। लेकिन उसके लिए बाबा को हम निमित्त बच्चे चाहिए जो विकारी बंधनों से अपने बुद्धि का योग हटाकर सचमुच अपनी स्थिति को, अपने जीवन को समर्पण कर कर ये ईश्वरीय कार्य करेंगे। करेंगे हम सभी, हाँ करेंगे। हाँ, तो बाबा कहते हैं हमें इतना अपनी स्थिति को ऊंचा रखना होगा। देह देह के संबंध वस्तुओं में, दैहिक आकर्षणों में, इंद्रिय रसों में, बुद्धि से बुद्धि को जो लिपायमान हो गई ना बुद्धि, उसको वहाँ से हटाना पड़ेगा। हम्म और एकाग्रचित्त होकर बाप का जो वर्षा है वो धारण कर आत्माओं तक पहुंचाना होगा। बेहद की जो बाबा शक्ति दे रहे हैं, शांति दे रहे हैं, वो स्वयं में धारण कर आत्माओं तक पहुंचाना होगा। तो ऐसा पवित्र इंस्ट्रूमेंट बनेंगे सभी। हाँ, इतना देखो त्याग है ना इसमें, है ना। और आप देखो चित्त हमारा कैसा है अभी, एकाग्र चित्त जब हम कहते हैं तो हमारा भी चित्त कैसा है, तिरसठ जन्मों की चीज़ों से भरा पड़ा है। इससे ट्रिगर होता है, उससे ट्रिगर होता है, कुछ देखता है आकर्षित होता है, कुछ देखता है भय होता है। आप कभी विचार करते हो कोई व्यक्ति एक कमरे में प्रवेश करता है, है ना, किसी को तो उसको देखकर आकर्षण होती है, किसी को उसको देखकर घृणा भाव आता है, किसी को उसको देखकर कुछ भी नहीं फील होता। तो ऐसा क्यों होता है, है ना? हर आत्मा के अंदर अपना अपना रिस्पॉन्स आता है किसी भी वाइब्रेशन के प्रति, है ना। जैसे छोटी सी बात है, आप एक कमरे में पहुंचते हैं जहाँ सॉफ्ट म्यूज़िक बज रहा है, है ना, किसी को तो बहुत बोरियत होती है, किसी को नींद आती है, किसी को बड़ा सुकून अनुभव होता है, किसी को ऐसा लगता है ये कहाँ आ गए हैं, जल्दी चले यहाँ से, है ना। अब म्यूज़िक तो म्यूज़िक ही है, वो आत्मा तो आत्मा ही है, लेकिन हमारे अंदर ये जो वैरायटी ऑफ रिस्पॉन्सेज हैं वो क्यों ट्रिगर होते हैं? ये सब हमारे चित्त के आधार से, हमारे चित्त के अंदर बहुत सारी चीज़ें भरी पड़ी और वो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग शब्दों से, अलग-अलग दृश्यों से ट्रिगर होता है। एक व्यक्ति कुत्ते को देखता है तो भागकर उसको गले लगाता है, दूसरा दूर से भाग जाता है, है ना। एक उसकी तरफ भागता है, एक उल्टी तरफ भागता है। तो अब अगर कुत्ता खतरनाक है तो दोनों को उल्टी तरफ भागना चाहिए, कुत्ता प्यारा है तो दोनों को उसकी तरफ भागना चाहिए, लेकिन एक उसकी तरफ भागता है, एक उल्टी तरफ भागता है। क्यों? हमारा अपना चित्त जिन चीज़ों से भरा पड़ा है। अब आप सोचो कि हम 63 जन्मों में कितनी स्थानों, कितनी आत्माओं, कितने संस्कारों, कितनी घटनाओं, कितने दृश्यों, कितने शब्दों, कितनी, अ, सेंस, फ्रेगरेंसेस है ना, खुशबुएं, या कितने तरह के स्मेल्स में अपने चित्त को डुबो कर आए हैं। वो सारे उस पर दाग धब्बे सब लगे हुए हैं और वो जहाँ जहाँ से पार होती है ना आत्मा, वो वहाँ एक्टिवेट होता रहता है, सिग्नल पकड़ता रहता है और फिर उस हिसाब से हमें फीलिंग्स आती रहती है। अब आप सोचो कि एक तो बाहरी आकर्षण, बाहरी जो हमारे संस्कार हैं जिनको हम पहचान पाते हैं, फिर आप सोचो हमारा ये जो चित्त है वो कितनी चीज़ों से भरा पड़ा है, और आप सोचो कि अंत के समय में जब सैकड़ों दृश्य और सैकड़ों आवाज़ें और सैकड़ों स्मेल्स और सैकड़ों बातें, सैकड़ों घटनाएं हमारे चारों तरफ हो रही होंगी, तब हम एकाग्र चित्त हो सकेंगे। वो चित्त एक बाबा के प्यार में डूबकर शांति शक्ति का दान विश्व को दे सकेगा।
विचार करना इस बात पर। तो हमें कितना इनर वर्क करना है अभी। अभी तो हमें ऊपर का कितना काम करना है। पहले तो बुद्धि को जो स्थूल रस है उससे कितना निकालना है, फिर जब हम साइलेंस में बैठते हैं, इसीलिए तो योग, योग का अभ्यास क्यों किया जाता है कि जब हम साइलेंस में बैठते हैं तो वो जो चित्त है ना उससे बहुत सारा कुछ इमर्ज होता है। इसीलिए तो हम लंबा योग में नहीं बैठ पाते ना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऊपर आती हैं उस चित्त से। और जब हम बाबा की याद में मगन होकर उन सारी बातों को पार करते हैं, है ना, जैसे एक छोटी सी बात है, जैसे अगर हमें कहीं पर डर लगता है तो वो डर कल ना लगे उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, बार बार उस डर की परिस्थिति में उसको क्रॉस करना पड़ता है। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, फिर वो डर नहीं लगता। ऐसे ही जितना हम बाबा की याद में रहकर शांति के बल से, पवित्रता के बल से वो जो सारी बातें अंदर से बाहर आ रही होती हैं, इतनी सारी यादें, इमोशंस, बीती बातें, कल की बातें, वो सारे जो संस्कार इमर्ज होते हैं योग में, उनको हम जितना बाबा की याद से बार बार पार कर कर पुनः पुनः शांति पवित्रता की अवस्था में स्थित होंगे तो हम क्या बनेंगे? एकाग्र चित्त। उस चित्त की एकाग्रता बढ़ेगी। और फिर वो जो बाबा हमें कहता है ना कि तुम्हें मेरे निमित्त ये संसार बदलना है, वो संसार बदलने की योग्यता हम में आएगी। कोई भी कार्य करने के लिए योग्य तो बनना पड़ेगा ना, योग्य बनने के लिए वो काम करना पड़ेगा। खाली दीदी बैठ के मंथन करेगी और हम सुन लेंगे, उससे थोड़ी होगा। वो तो दीदी ने किया, हमने क्या किया? हमने उस मंथन पे मंथन किया, हाँ, या मंथन भी सुना, आधा सुना आधा नहीं किया, और कुछ याद नहीं आए तो दीदी को ही लिख के भेज दिया, वो क्या बताया था आपने, वो बता देना फिर से, हाँ, या दो चार पॉइंट्स रिपीट कर देना, आज तो भूल गए। ऐसे नहीं चलेगा, इतना इनर वर्क हमें करना पड़ेगा। हाँ, भगवान इतना पालना हमें दे रहा है, क्यों? हम बाबा की संगम युगी रचना है, वो हमारे द्वारा विश्व परिवर्तन करना चाह रहा है, है ना। तो वाचा सेवा तो अलग बात, जैसे बाबा कहता है कि हर आत्मा को परिचय देना। आप सोचो इतने बड़े संसार में मेजॉरिटी को यही नहीं पता हम आत्मा हैं।
है ना। और एक आत्मा को अंत के समय में आत्मिक स्थिति कितनी हमारी मजबूत होनी चाहिए कि हम उस आत्मा को एक मिनट या एक सेकंड के पाठ में आत्मा का पाठ पक्का करा के भेज सकें। तो इतना सारा काम अभी बाकी है, है ना। और ये सारा काम क्या है? सूक्ष्म, और समय बीतता जा रहा है। तो इसलिए समय के इशारे को समझ समय को सफल करना ही पड़ेगा। ओम शांति।